हेलो फ्रेंड्स तो welcome to Panacea for librarians classes. I hope you all are well. तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है बुक बाइंडिंग और यहाँ पे हम लोग जो बात करेंगे वो LIBRARY में हम किस प्रकार बुक को बाइंडिंग करते हैं, उसका क्या मेथड्स है, उसके बारे में हम पूरा डिस्कशन करेंगे और उससे रिलेटेड जो क्वेश्चन है वो मैं आपको बताऊँगी। तो सबसे पहला क्वेश्चन ये आता है कि LIBRARY में हम बुक बाइंडिंग क्यों करवाते हैं। क्वेश्चन इसके एमसीक्यू ये भी आता है, तो हम लोग को उस टाइम पे आंसर करना होता है ताकि बुक की क्या हो सके, ड्यूरेबिलिटी बढ़ सके। तो उस टाइम पे हमको टिक लगाना है answer durability. Question number two ये पूछा जाता है कि LIBRARY में जो हम बुक बाइंडिंग करते हैं वो किस सेक्शन के अंतर्गत आता है, तो वो हमारा मेंटेनेंस सेक्शन में आता है। जिस टेक्निकल सेक्शन के अंदर क्लासिफिकेशन एंड कैटलॉगिंग आता है वो के बी एस 2015 का क्वेश्चन रह चुका है। तो याद रखिएगा LIBRARY में जो बुक बाइंडिंग वो मेंटेनेंस सेक्शन के अंतर्गत आता है और ये जो है रंगनाथन की पाँचों लॉ को फुलफिल करता है। अब कुछ इस जो बुक LIBRARY में जो हम बुक बाइंडिंग करते हैं टोटल उसके एट स्टेप्स हैं। पहला है collation, sewing, attaching covers, end papers, gilding, hand bands, hollow backs, finishing. अब जो फर्स्ट टास्क है जो हम लोग को बुक को बाइंडिंग करवाना है उसके लिए जो सबसे पहला प्रोसेस है वो कहलाता है कोलेशन। तो क्वेश्चन आपसे इस तरीके से पूछा जाता है कि बुक बाइंडिंग में जो फर्स्ट प्रोसेस है उसका क्या नाम है, तो उस टाइम पे हम लोग को टिक लगाना है कोलेशन। कोलेशन में क्या होता है, हम पहले बुक को चेक करते हैं कि क्या ये बुक ज़रूरी है इसका बाइंडिंग करवाना। क्या होता है कि बहुत बार ऐसी बुक्स होती है जिसका दाम होता है बीस रुपये या चालीस रुपये और बाइंडिंग पे खर्च आ रहा है फिफ्टी रुपीज़, तो हम उस बुक को बाइंड नहीं करवाएँगे। या तो कोई ऐसी बुक है जो कि बहुत ज़्यादा फट चुकी है लेकिन वो रीडर के का उतना उस पर डिमांड नहीं, तो हम उस बुक को भी बाइंडिंग नहीं करवाएँगे। हम उस बुक को बाइंडिंग करवाएँगे जिसमें रीडर का काफ़ी ज़्यादा डिमांड है, उसका कॉस्ट भी हाई, LIBRARY उसको बार बार परचेज नहीं कर सकती, तो हम लोग उस बुक को क्या करवा देंगे, बाइंडिंग। अब बाइंडिंग के जो एट प्रोसेस है उसको हम देखेंगे। सबसे इस तरीके से भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि कोलेशन का मतलब क्या होता है। तो कोलेशन के यहाँ पे दो मतलब होते हैं। सबसे पहला तो कि बुक को चेक करना कि वो बुक बाइंडिंग के लायक है कि नहीं, उसको एग्जामिन करना। सेकंड कोलेशन का मतलब होता है कि जो जैसे अगर बुक फट गई तो जाहिर सी बात है उसके बुक पेजेस क्या हो गए, अरेंज नहीं रखे रहेंगे, रीडर उसको कहीं भी घुसा देगा। तो लाइब्रेरियन क्या करेगा, उसके पेजेस को सीक्वेंस में करेगा, उसके, उसके बाद ही आगे की बाइंडिंग की प्रोसेस चलेगी। तो ये प्रोसेस भी किसके अंतर्गत आता है, तो कोलेशन। याद रखिएगा कोलेशन का मतलब एमसीक्यू में आता है। नेक्स्ट हमारा आता है स्विंग और स्टैबिंग। तो इस सिलाई इसका मतलब होता है, स्विंग का मतलब सिलाई। अब क्या होता है कि पहले के टाइम पे सिलाई को ही इंग्लिश में स्टैबिंग बोला जाता था। तो क्वेश्चन आपसे कभी भी स्विंग नहीं पूछा जाएगा, आपसे क्वेश्चन इस तरीके से आएगा, आपको तीन चार प्रोसेस दिए रहेंगे और पूछेगा कि स्टैबिंग जो है किस प्रोसेस से रिलेटेड, तब आपको आंसर लगाना है LIBRARY में बुक बाइंडिंग से प्रोसेस जो है स्टैबिंग प्रोसेस रिलेटेड है। स्टैबिंग का मतलब होता है पुराने टाइम पे स्टैबिंग को ही हम लोग सिलाई कहते थे, अब हम स्विंग कहते हैं। तो अब क्या हमने बुक एक को पेज, बुक के पेजेस को सीक्वेंस में कर लिया, अब क्या करेंगे हम उसको सिलाई करना शुरू करेंगे।
थर्ड प्रोसेस में आता है अटैचिंग कवर्स। अब हमने बुक में सिलाई करना शुरू किया, अब हम क्या करेंगे, ऊपर हम कवर देंगे बुक का। तो वो हम किस तरीके कवर देंगे, या तो हार्ड कवर दे सकते हैं या तो सॉफ्ट कवर दे सकते हैं, वो बुक पे डिपेंड करेगा। फोर्थ नंबर में एंड पेपर। एंड पेपर क्या होता है कि हम लोग LIBRARY बुक जो हमारी बुक्स होती है उसमें फर्स्ट में एक खाली पेज रहता है एंड then last में एक खाली पेज रहता है। तो वो खाली पेज इसलिए दिया, दिया जाता है कि क्या पता रीडर के हाथ गंदे हो और वो बुक छुएगा और क्या करेगा कि बुक को गंदा कर देगा। इसी तरह हर अगर हर एक रीडर करने लगा तो बुक काफ़ी जल्दी ख़राब हो जाएगी और LIBRARY में उतना बजट नहीं मिलता है कि लाइब्रेरियन बार बार रीडर्स के डिमांड के हिसाब से बुक्स को ला सके। इसीलिए लाइब्रेरियन का फर्स्ट प्रेफरेंस रहता है कि वो बुक्स को क्या करे, एकदम हिफाजत से रखे। अगर वो रीडर को दे रहा है तो बुक वैसे ही वापस आए जैसे उसने रीडर को दिया है। इसी के लिए क्या किया जाता है, बुक्स में एंड पेपर्स लगाया जाता है ताकि अगर रीडर का हाथ गंदा भी हो तो वो फर्स्ट पेजेस पे ही आए। ग्लीडिंग, ग्लीडिंग का मतलब होता है कवरिंग एज। जैसे आप लोगों ने कभी बुक को बाइंड करवाया होगा तो इस तरीके से आप देखते हैं कि चारों कोने में क्या होता है, अलग-अलग कलर के कव-, अ, सुंदर पेपर लगवाए जाते हैं ताकि जो हमारा book binding होके आए वो काफ़ी ज़्यादा सुंदर लगे। तो ग्लीडिंग का मतलब क्या होता है, colouring edges. Head bands, head bands का मतलब होता है डेकोरेटिव पेपर्स। जैसे आपने कभी book binding कराई तो book binding के बाद जहाँ, जहाँ से हमारा इंडेक्स शुरू होने वाला है तो उससे पहले एक रंगीन पेपर लगाया जाता है ताकि हम लोग उसको देख के खुश हो सकें और, और ज़्यादा हमारा पढ़ने का मन करे, ताकि हमारा बुक क्या रहे बहुत सुंदर। अगर किताब सुंदर रहेगी तो हमारा पढ़ने का ही मन करेगा। तो ये क्या लगा, हेड बैंड। अब आपसे कभी भी हेड बैंड्स नहीं पूछा जाएगा। क्वेश्चन किस तरीके से आएगा कि मार्बलिंग क्या होता है। मार्बलिंग का मतलब होता है डेकोरेटिव पेपर्स। तो हेड बैंड्स का ही दूसरा नाम क्या है, मार्बलिंग। फिर क्या लगाया जाता है, हॉलो बैक्स। तो हॉलो बैक दो बुक में क्या होता है, बाइंडिंग के बाद दो छेद दिए जाते हैं ताकि कोई भी डस्ट वगैरह सब है वो पेजेस के अंदर ना रहे। फिर क्या होता है, फिनिशिंग का प्रोसेस। अब बुक बाइंडिंग वाले ने बाइंड कर दिया, अब लाइब्रेरियन क्या करेगा, चेक करेगा, देखेगा पूरा अच्छे तरीके से हो गया है कि नहीं हो गया, जिल्द जो जि, जिसने बाइंडिंग की है वो चेक करेगा। Then उसके बाद वो LIBRARY में बुक देगा कि हाँ भाई अब बाइंडिंग हो गया, आप ले जाइए। तो ये हो गया पूरा। अब आपसे इसमें तीन टाइप से क्वेश्चन आएगा कि क्वेश्चन पूछा जाएगा कि इसमें से कोई तीन प्रोसेस जैसे कोलेशन, स्टैबिंग और मार्बलिंग दे दिया, पूछा जाए कि ये तीनों प्रोसेस किससे रिलेटेड है, तो हम लोग को स्टैम्प, स्टैम्प पे टिक लाइन LIBRARY में book binding से रिलेटेड। अब बाइंडिंग के कुछ स्टैंडर्ड्स हैं जैसे I S O one nine six zero, one nine six four, ये किससे रिलेटेड है, book binding specification और code of covering. I S O three zero five zero one nine six five, ये किससे रिलेटेड है, रेनफोर्स बाइंडिंग स्पेसिफिकेशन। अब जो है हमारा एक और चीज़ क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि जो हम सिलाई करते हैं, अ, बुक का, तो उसमें जो मटेरियल्स यूज़ होता है वो कौन-कौन से मटेरियल यूज़ होते हैं। तो पहला है thread, thread gauze, tapes and paper, board, covering material, leather और टूल्स।
तो क्वेश्चन आपसे इसमें से कुछ दिया रहेगा एमसीक्यू में और पूछा जाए कि इसमें से कौन सा चीज़ जो है कि स्विंग में यूज़ होता है या तो इसमें से कौन सा चीज़ स्विंग में यूज़ नहीं होता है तो आपको उस टाइम पे टिक लगाना है। तो ये था हमारा LIBRARY बाइंडिंग से रिलेटेड। जो नेक्स्ट वीडियो होगा उसमें हम टाइप्स ऑफ बाइंडिंग देखेंगे कि हम बाइंडिंग में जो कवर लगाते हैं वो किस किस टाइप के होते हैं। तो थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक पढ़ते रहिएगा, हंसते रहिएगा।